तो welcome to the VidyaGyan Pathsala. VidyaGyan Pathsala में आपका स्वागत है। और बच्चों कैसे हो? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। और आपको VidyaGyan की जो तैयारी है यानी मेंस एग्जाम की बहुत अच्छे ढंग से चल रही होगी, क्योंकि हमने क्या है चैप्टर भी बाई सीरीज क्या है पूरी करा दी। उसके बाद में क्या है मॉडल मॉडल सेट लेकर आए हैं, जिसमें क्या है हम डेली जो हमारा चार बजे रहता है वो क्या रहता है हमारा मैथ का पोर्शन रहता है, और जो शाम को आठ बजे रहता है अन अदर सब्जेक्ट हमारे रहने वाले हैं, ठीक है ना। तो आप डेली क्या है इन सब्जेक्ट को देखते रहें, जिससे आपको क्या है बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता रहे, ठीक है ना। आज हम इसमें क्या है जो लेके आए हैं मैथ के स्थान पर क्या लेके आए हैं हम इसमें बुद्धिमत्ता वाला जो चैप्टर लेके आए हैं, यानी क्या है जो हमारा मेंटल एबिलिटी ये इसका चैप्टर हम लेके आए हैं, ठीक है ना। तो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा आपकी क्या है डिमांड आ रही थी, इस चक्कर से क्या है हम इसके लिए इसकी जगह आज लेके आए हैं, ठीक है ना। वरना तो डेली से डेली क्या है हमारी मैथ क्या है चलती है, ठीक है ना। तो देखो करते हैं सॉल्व। पहला दे रखा है हमारे लिए एक सौ एक नंबर क्वेश्चन। इससे पहले क्या है हम इस मॉडल सेट में क्या है हमने सभी जो मैथ के क्वेश्चन थे वो सभी मैथ के क्वेश्चन कर लिए। उसके बाद में क्या लिखा है हमारा क्या है ये है बुद्धिमत्ता, ठीक है ना, यानी कि मेंटल एबिलिटी यानी रीजनिंग, ठीक है। तो देखो करते हैं सॉल्व। ये जो आकृति दे रखी है ये क्या है बदलती बदल रही है आगे, ठीक है ना। तो बदलती हुई आकृति, देखो कहने का मतलब है आकृति चार में प्रश्न चिन्ह को ए बी सी डी में किस विकल्प आकृति से प्रति प्रतिस्थापित किया जाएगा, यानी कि यहाँ पे क्या है कौन सी आकृति आने वाली है, ठीक है ना। तो देखो इसमें क्या रहता है, ये जो दे रखी है आकृति, ठीक है, इसमें क्या है बदल रहा है ये, पहले यहाँ पे है ये नोक, ठीक है ना, फिर क्या है यहाँ पे है पॉइंट, फिर यहाँ पे आ गया ये पॉइंट, ठीक है ना, यानी कि यहाँ से यहाँ गया, फिर यहाँ गया, और अब कहाँ आएगा नीचे आ जाएगा ये पॉइंट, ठीक है ना। पहले यहाँ पर आया, फिर ऊपर आया, फिर यहाँ पर आया, अब कहाँ यहाँ पर आएगा। तो देख लो किसमें, तो देखो इसमें तो है ही नहीं, इसमें इस साइड है, ये नहीं होगा। अब ये दो बच्चे, एक ये बच्चा और एक ये बच्चा। देखो ध्यान से देखोगे तो क्या होगा, एक अंदर सर्किल में भी पॉइंट लगा हुआ है ये, ठीक है ना, एक अंदर भी क्या है ये सर्किल में पॉइंट लगा हुआ, ये भी क्या है लगातार घूम रहा है, ठीक है ना। देखो पहले वाले सर्किल में कहाँ लगा हुआ है, ये लगा हुआ है नीचे की ओर ऐसे करके, दूसरे वाले में यहाँ गया है, तीसरे वाले में यहाँ आया है, ठीक है ना, और चौथे वाले में कहाँ इस तरीके से लगने वाला होगा, ठीक है ना। तो देखो इसमें तो क्या है ये इधर से लगा हुआ है इसमें पॉइंट, लेकिन इसमें क्या है ये वाला राइट आंसर हो जाएगा, यानी डी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। मैं आपके लिए क्या है जो होमवर्क के लिए क्वेश्चन देता हूँ तो आप केवल होमवर्क वाले के ही आंसर दिया करें, ठीक है ना, अदर्स और क्वेश्चनों के आंसर ना दिया, क्योंकि सभी क्वेश्चनों को तो मैं बता देता हूँ ना, ठीक है ना, उनका आंसर तो उनको क्या है कमेंट बॉक्स में बार बार क्या है कमेंट ना किया करें, ठीक है ना, केवल क्या है उन्हीं क्वेश्चनों के आंसर दिया करें जो क्या है मैं पूछता हूँ होमवर्क में, ठीक है ना। और आज भी क्या है आपके नाम इंक्लूड करने वाला हूँ, किस किस ने क्या है सही आंसर क्या है होमवर्क का दिया था, ठीक है ना। तो आप क्या है वीडियो को पूरा देखें, जिससे क्या है आपको अत्यधिक क्या लाभ हो सके, ठीक है ना। <coughs> तो देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला है 102 नंबर क्वेश्चन। देखो 102 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है ये, इसका कहने का मतलब है ये है, <clears throat> बोला यदि ए का अर्थ है भाग, बी का अर्थ है माइनस, सी का अर्थ है गुणा, डी का अर्थ है प्लस, तो दिए गए समीकरण का मान ज्ञात करो। इस समीकरण का मान ज्ञात करना, ऐसे क्वेश्चन आपके विद्याज्ञान में आने वाले हैं, ठीक है ना। तो इसलिए क्या है मैंने इसमें क्या है जो बुद्धिमत्ता वाले क्या है पोर्शन में इंक्लूड किए हैं मैंने, ठीक है ना। तो आपका जो मॉडल सेट है वो आपके लिए क्या है बहुत अच्छी क्या है तैयारी पर ले जाएगा, ठीक है ना। तो बहुत अच्छे तरीके से करना, यदि क्या है देखो आपका खाली टाइम है तो दोबारा से बार बार इसे देखें तो इससे क्या है आपको बहुत फायदा होने वाला है, ठीक है ना। तो देखो ये है, हम लगाते हैं, देखो सबसे पहले दे रखा है सोलह, सोलह लिख लिया हमने। फिर क्या है डी, और डी का मतलब क्या है, डी का मतलब है प्लस, तो हम उसके बाद क्या लगा देंगे यहाँ पे प्लस। फिर क्या दे रखा है चौंसठ, तो हमने क्या लिख लिया यहाँ पे चौंसठ लिख लिया ये, ठीक है ना, ये लिख लिया। फिर क्या दे रखा है ए, और देखो ए का अर्थ क्या है भाग, तो इसकी जगह क्या लगा देंगे हम भाग, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या दे रखा है चार, तो हमने क्या लिख दिया चार लिख लिया। फिर दे रखा है बी, बी का अर्थ क्या है यहाँ पे माइनस, तो हमने ये माइनस लगा दिया, ठीक है ना। फिर दे रखा है कितना, फिर से चार दे रखा है, ठीक है ना। फिर दे रखा है सी, ठीक है ना। सी के स्थान पर क्या लगाना है हमें गुणा दे रखा है, तो सी का अर्थ क्या है गुणा, तो इसकी जगह क्या लगा देंगे गुणा। फिर कितना दे रखा है तीन। अब ये इक्वेशन बन गई, अब इसे सॉल्व कर लो तो हमारा क्या है आंसर निकल आएगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हम क्या है भाग सॉल्व करते हैं। भाग का मतलब क्या, देखो हमने बता दिया, हम बार बार बताना क्या है बॉडमास का नियम का यूज करते हैं हम ऐसे सवालों में, ठीक है ना। किसका नियम करते हैं, बॉडमास के नियम का यूज करते हैं। बॉडमास का मतलब क्या होता है, देखो बी का मतलब होता है ब्रैकेट, तो ब्रैकेट है नहीं। ऑफ का मतलब होता है का, इसमें का लिखा हुआ नहीं है। डी का मतलब होता है डिवाइड, फिर क्या है सबसे पहले डिवाइड करेंगे, फिर क्या है हमारा ऐड, ठीक है ना, ऐड का सॉरी एम मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है ना, और उसके बाद में क्या है ऐड करेंगे और सब्ट्रैक्ट मतलब क्या है जोड़ना करते हैं, ठीक है ना। तो देखो चार से जब चौंसठ को भाग करोगे तो कितना आएगा यहाँ पे सोलह आएगा। पहला वाला सोलह तो जैसा का तैसा लिख लो, ठीक है ना। अब जब चार से चौंसठ को भाग करोगे तो कितना आएगा सोलह आएगा, ठीक है, माइनस फिर क्या है गुणा करते हैं हम, ठीक है ना, तो चार तीन बारह, ये आ गया बारह, ठीक है। अब सोलह और सोलह जब ऐड करोगे कितना हो जाएगा बत्तीस, और बत्तीस में से ये बारह माइनस कर देंगे तो माइनस करके कितना बनने वाला है हमारा, दो में से दो माइनस करोगे जीरो और तीन में से एक जाएगा दो, तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो क्या बनेगा बीस, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर कौन सा बनने वाला है, ये क्या है हमारा ए ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। इसी तरीके से आपको यदि क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं, ठीक है ना, आपको मॉडल सेट अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दें और दोस्तों में शेयर कर दें, ठीक है ना। और चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब भी कर लें, ठीक है ना। देखो ये सेट तो आपके लिए तो होना ही होना है, ठीक है ना। साथ में क्या है यदि नवोदय वाले भी देखें तो उनको भी क्या फायदा हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन क्या है मेन मेन तरीके से बनाया किसे जा रहा है विद्याज्ञान वालों के लिए, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी सेवन नंबर दे रखा है मान एक व्यक्ति में, सॉरी मिस्टेक हो गई, एक पंक्ति में सैंतीस लड़के खड़े हैं, आकाश दाएं छोर से चौदहवें स्थान पर है। यदि बाईं ओर से छह स्थान आगे, बाईं ओर से छह स्थान आगे बढ़ जाता है तो बाएं छोर से उसका स्थान क्या होगा, ठीक है ना, हमें बताना है। तो देखो ये बोला है टोटल मिला के इसमें कितने हैं, सैंतीस लड़के हैं, कितने हैं, सैंतीस। अब ये क्या है, ये क्या है, दाएं छोर से चौदहवें स्थान पर है। ये क्या है, दाएं छोर से देखा जाए तो कितने स्थान पर है, ये चौदहवें स्थान पर है, ठीक है ना। आकाश कौन से स्थान पर, चौदहवें स्थान पर है, ठीक है। यदि यदि वह बाईं ओर छह स्थान आगे बढ़ जाए, ठीक है ना, बाईं ओर और छह स्थान क्या बढ़ जाए, वो आगे बढ़ जाए, ठीक है ना, तो बाईं ओर और छह स्थान आगे बढ़ गया। फिर बोल रहा है आगे बढ़ जाए तो बाएं छोर से उसका स्थान क्या होगा, हमें बताना है इसमें। तो बाएं छोर से, बाएं छोर से इस साइड से देखना है कि इसका स्थान क्या होगा। तो देखो चौदह और छः बीस, टोटल मिला के कितना आ गया ये बीस, और टोटल हैं कितने हमारे पास में सैंतीस, कितने हैं सैंतीस, तो माइनस कर लो सात, सात बचेंगे और तीन में से दो जाएगा कितना बचेगा सत्रह। लेकिन सत्रहवें पे नहीं रहेगा वो, ठीक है ना, क्योंकि एक स्थान पे तो ये है ना, यहाँ तक निकाला है ना हमने तो, ठीक है, सत्रह और एक कितना हो जाएगा अठारह, तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो क्या हो जाएगा हमारा अट्ठारह, ठीक है ना, यानी दूसरा ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन दे रखा है हमारे लिए, ये बोल रहा है कि विकल्प में उस युग्म का चयन करें जिसमें शब्द में परस्पर संबंध दिए गए युग्म के समान हो, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे ये दे रखा है हमारे लिए कि यानी विकल्प में उस युग्म का चयन करें जिसमें शब्द में परस्पर संबंध दिए गए युग्मों के समान हो। तो देखो इसमें दे रखा ऑस्ट्रिया वियना, ठीक है ना, ऑस्ट्रिया वियना, इसका ऑस्ट्रिया का संबंध वियना से है, तो हमें बताना है कि किसका संबंध किससे है। देखो जर्मनी का लंदन से है क्या, ऑस्ट्रेलिया का सिडनी है या अमेरिका का ओरलैंडो से है, या मिस्र का काहिरा से है। तो देखो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो आपको देखो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है, वियना है, तो आपको बताना है मिस्र की राजधानी भी क्या होगी, काहिरा होगी, ठीक है ना। जर्मनी की लंदन होगी क्या, ऑस्ट्रिया की ऑस्ट्रेलिया की ऑस्ट्रेलिया की तो क्या, क्या होती है, कैनबरा है, ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा, ठीक है ना। और अमेरिका की वॉशिंगटन डीसी है, तो ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि जर्मनी की क्या है, जर्मनी की भी नहीं है ये, ठीक है ना। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा क्या है, पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा, मिस्र की क्या हो जाएगा, काहिरा, ठीक है ना। इसकी जो राइट आंसर बनने वाला है वो क्या हो जाएगा, मिस्र का काहिरा, यानी कि यहाँ पे क्या है, इनकी राजधानी दे रखी है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन दे रखा है हमारे लिए, क्या दे रखा है, विशेष कूट भाषा में एक कूट भाषा दे रखी है हमारे लिए, इसमें बोल रहा है वो <clears throat> ऊपर कर देते हैं सर, हाँ ये बोला एक विशेष कूट भाषा में F I G H T fight को लिखा जा रहा है T G एफ आई के रूप में लिखा जाता है। तो बोल रहा है paper, P A P E R, यानी पेपर को कैसे लिखेंगे, ठीक है ना। तो देखो इसको लिखने का तरीका क्या हो जाएगा, इन्होंने क्या किया है, ये इन्होंने जो लिखा है ना F I G H T, ये कैसे लिखा है उसी के अनुसार हमारे लिए क्या है इसको पेपर को लिखना है। तो देखो सबसे पहले इन्होंने क्या किया, ये लास्ट वाला नंबर सबसे पहले लिखा है, तो हम लास्ट वाला नंबर इसका आर सबसे पहले लिख ले रहे हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या लिखा है इन्होंने, शुरू से तीसरा नंबर लिखा है, फिर तो हम क्या है शुरू से क्या है तीसरा नंबर है, एक दो तीन, पी आ रहा है दूसरे, ठीक है ना, तीसरा। फिर क्या लिखा है इन्होंने, फिर लिखा है एच, और एच क्या है पीछे से दूसरा नंबर है, तो हम पीछे से दूसरा नंबर क्या हो जाएगा ई, क्या आएगा हमारा ई, ठीक है ना। फिर उसके बाद में इन्होंने क्या लिखा है एफ, एफ यानी कि बिल्कुल पहला नंबर, तो पहला नंबर क्या है हमारा पी, ठीक है ना। फिर उसके बाद में आई, आई का मतलब क्या है शुरू से दूसरा नंबर, तो शुरू से दूसरा नंबर क्या हो जाएगा ए, ठीक है ना। तो ये हमने इसके अनुसार क्या है इसे बिल्कुल क्या है डिजाइन कर लिया, तो हमारा क्या बना R P E P A, R P E P A. तो बिल्कुल राइट आंसर कौन सा बनने वाला है हमारा ए ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है ना, आर पी ई पी ए। अब देखो आपको क्या है यदि समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में जरूर करके बता दीजिएगा हाँ हमारे समझ में आ रहा है, आपको कैसा लग रहा है मेरा पढ़ाना, ठीक है ना, तो ये जरूर बता दिया करना, ठीक है। अगला देखते हैं क्वेश्चन। अब देखो 106 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 106 नंबर में दे रखा है निम्नलिखित में कौन सी विकल्प असंगत है, इसमें बताना है कि कौन सा विकल्प असंगत है। तो देखो असंगत देखने के लिए किस तरीके से देखना पड़ेगा, तीन विकल्प क्या है संगत, यानी कि कुछ एक तरीके से क्या है नियम का फॉलो कर रहे होंगे, ठीक है ना, और क्या है दो एक विकल्प क्या है उन नियमों का फॉलो नहीं कर रहा होगा, तो हमारा क्या है वही विकल्प क्या है आंसर हो जाएगा, उसी को क्या मान लेंगे हम असंगत मान लेंगे, ठीक है ना। तो देखते हैं, देखो पहला दे रखा है पी क्यू आर एस, अगला दे रखा है एल एम एन ओ, ठीक है ना। तो इसमें तो देखो पी क्यू और आर एस चार शब्द हैं, इसमें बी सी और डी ई, एफ जी और एच आई, लेकिन इसमें शब्द कितने दे दिए पांच दे दिए, क्या है एल एम एन ओ और पी, ठीक है ना। तो इसमें पांच शब्द दे दिए, यही क्या हो जाएगा हमारा असंगत हो जाएगा, ठीक है ना। कौन सा ऑप्शन हमारा 106 नंबर का कौन सा बन जाएगा। अब देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन 107 नंबर क्वेश्चन दे रखा है, मतलब बहुत ध्यान से पढ़ना है। देखो पासा से संबंधित आपका क्या है क्वेश्चन जरूर आने वाला है, ठीक है ना। तो देख लेना खूब तरीके से, मैं एक बार में क्या है आपको समझा देता हूँ कि किस तरीके से क्या है आपका क्वेश्चन बनने वाला है, ठीक है ना। तो देखो ये पासा दे रखे हैं, दो हमारे पासा हैं, ठीक है ना। इन पासा को हम क्या बोलते हैं डाइस बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है ना। इन डाइस में यानी कि पासा में देखना है, मतलब दो स्थितियां दर्शाई गई हैं। देखो क्वेश्चन पढ़ लो पहले, एक पासे की दो स्थितियां नीचे दर्शाई गई हैं, यदि इसके ऊपरी फलक पर पाँच लिखा हो तो निचले फलक पर क्या होगा। यानी कोई पासा है, इन ये पासा है, इनमें क्या है ऊपरी फलक पर पाँच लिखा हुआ है तो निचले फलक पर क्या होगा। तो देखो ऐसे पासाओं को सॉल्व करने के लिए किस कैसे करते हैं हम, क्या देखेंगे, दो पासा, एक पासा ये दे रखा है और एक पासा ये दे रखा है।
हम देखेंगे इन दोनों पासों में कौन सा ऐसा नंबर है जो कॉमन है, ठीक है ना, दोनों में है। तो देखो हमने क्या देखा, तीन जो नंबर है वो दोनों में कॉमन है, ठीक है ना। तो इसी से हम क्या है सॉल्व कर लेंगे। कैसे करना है मैं बहुत अच्छे तरीके से आपको एक बार में समझा दूंगा, ठीक है। तो देखो लिखते हैं, चाहे इसका नंबर लिख लो चाहे इसका नंबर लिख लो, लिखने किस तरीके से देखो करना है, पहले तीन लिखोगे फिर पाँच लिखोगे फिर छः लिखोगे, इसी तरीके से घूमना है आपके लिए, ठीक है ना। सबसे पहले तीन लिखा, फिर पाँच लिखा और फिर छः लिखा, ठीक है ना। तो हम लिख देते हैं तीन, पाँच और छः। अब ऐसे ही इस वाले पासे में घूमना है आपके लिए, ठीक है ना। ऐसे ही क्या करना है, इस वाले पासे में घूमना है। तीन लिखा, फिर चार लिखा और फिर दो लिखा, ठीक है ना। तीन लिखा, चार लिखा और फिर दो लिखा। ऐसे ही कोई भी कोई भी क्या है पासे का क्वेश्चन आ जाए, आपको क्या है सबसे पहले कॉमन देख लेना है कि कॉमन कौन सा है, जहाँ पे कॉमन मिल जाए दोनों में, ठीक है ना, उसी से क्या है घूमना स्टार्ट कर देना, किस ओर, दाईं तरफ, ठीक है ना, दाईं तरफ क्या है घूमना स्टार्ट कर देना। जैसे मैंने बताया इसी ओर आपको क्या है घूमना है, ठीक है ना, इस तरफ। अब जब घूम के हमने क्या है अभी नंबर लिख लिए, ठीक है ना। अब नंबर लिखने के पश्चात अब देखो कुछ ये पूछेगा, वो पाँच के विपरीत पूछा है, तो पाँच के विपरीत क्या है हमारा चार, क्या हो जाएगा पाँच, चार, और चार के विपरीत पूछ लेता तो क्या बता देते पाँच, ठीक है। दो दो क्वेश्चन यहाँ से आपके क्लियर हुए। अब यदि पूछ लेता छः के विपरीत क्या होगा, तो छः के विपरीत बता देते आप दो, छः के विपरीत क्या बताते दो, और दो के विपरीत पूछ लेता दो के विपरीत क्या बताते थे छः, ठीक है ना। तो कैसे भी पूछ सकता है, मैंने आपको तरीका बता दिया। अगर पासे का क्वेश्चन आ जाए तो ऐसे आपको करना है, ठीक है ना। यदि पाँच के विपरीत पूछे वो, ठीक है ना, तो पाँच के विपरीत क्या है, और पाँच के विपरीत ही पूछा है उसने, तो क्या हो जाएगा पाँच के विपरीत चार क्या है राइट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है हमारा, इसका ऑप्शन हो जाएगा, यानी फोर्थ ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, <clears throat> एक सौ आठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ आठ नंबर क्वेश्चन बोल रहा है सुरभि पूर्व दिशा की ओर क्या अभिमुख है। अभिमुख का मतलब क्या है, पूर्व दिशा की ओर देख रही है, ठीक है। यदि वह वह दक्षिणावर्त दिशा में नब्बे डिग्री मुड़ती है और दो किलोमीटर चलती है, फिर वह एक सौ पैंतालीस दक्षिणावर्त दिशा में मुड़ती है और एक किलोमीटर चलती है, वह अब वह किस दिशा की ओर अभिमुख है, यानी किस दिशा की ओर क्या है वो देख रही है, ठीक है ना, ये हमारे लिए इसमें बताना है, ठीक है ना। तो देखो करते हैं सॉल्व। सबसे पहले क्या है, हमने मान के चले यहाँ पे क्या है सुरभि खड़ी है, ठीक है ना, ये खड़ी है। उसके बाद में क्या है पूर्व दिशा की ओर देख रही है, यानी पूर्व का मतलब क्या हो जाएगा, देखो मैं एक बार दिशा बता देता हूँ आपको दिशा किस तरीके से होती है। देखो ये रहता है हमारा, इस साइड तो रहता है हमारा पूर्व, ठीक है ना, और इस साइड क्या रहता है हमारा पश्चिम, ठीक है ना, और ऊपर क्या रहता है हमारा उत्तर, और नीचे क्या रहता है हमारा दक्षिण, ठीक है ना। इस तरीके से क्या हमारी डायरेक्शन यानी कि क्या है दिशाएं रहती हैं, ठीक है। अब इन्हीं के अनुसार हमेशा आपको वह इन्हीं दिशाओं को क्या है फॉलो करके करते हुए क्या है क्वेश्चन को सॉल्व करना है। और देखो ये भी समझ लेना कि इनका और इनका जो डिफरेंट रहता है वो कोण बनता है वो कितने का, प्रत्येक के बीच में नब्बे डिग्री का कोण बनता है, ठीक है ना। यहाँ पे प्रत्येक के बीच में कितने का बनता है, नब्बे डिग्री का कोण बनता है। और यदि केवल आधा घूमोगे, आधा घूमोगे तो पैंतालीस का बनता है, ठीक है ना। आधा घूमोगे तो कितना बनता है हमारा पैंतालीस, पैंतालीस का। तो दो चीज़ें ये ध्यान रखना, ठीक है ना। करते हैं सॉल्व। अब देखो सबसे पहले हमने क्या देखा, पूर्व दिशा की ओर देख रही है, यानी कि इस साइड देख रही है वो, ठीक है ना। अब क्या है वह दक्षिणावर्त क्या है, सॉरी एक सेकंड यहाँ लिख लेते हैं बीचों बीच में, हाँ यहाँ पे देख देख रही है वो, ठीक है ना। उसके बाद में क्या है 90 डिग्री क्या है अभी क्या है इस साइड में देख रही है और 90 डिग्री दक्षिणावर्त घूम रही है, यानी दक्षिणावर्त का मतलब क्या अपने यहाँ पे दक्षिण नीचे की तरफ बताया मैंने, तो दक्षिणावर्त यानी कि नीचे की ओर क्या है घूम गई और कितनी दो किलोमीटर चली है, तो हमने क्या है नीचे की तरफ घुमा दी और दो किलोमीटर चला दी, ठीक है। आगे करते हैं, बोल रहा है फिर फिर 145 दक्षिणावर्त घूमती है, दक्षिण दिशा में घूमती है, सॉरी दक्षिणावर्त घूमती है और क्या है एक किलोमीटर चलती है। तो दक्षिणावर्त का मतलब क्या है, अपने दाएं हाथ की तरफ घूमती है, जब इसका मुंह नीचे की तरफ है तो दायां क्या होगा, इस साइड होगा, ठीक है ना। तो इस साइड घूमेगी और क्या है कितनी कितनी घूमी है, 145 घूमी है। तो देखो यदि क्या है 90 घूमती तो ऐसे घूम जाती इस साइड, ठीक है, इस साइड मुंह हो जाता, लेकिन क्या है 90 के बाद में कितनी और घूमी है वो, नब्बे के बाद में यानी क्या है देखा जाए तो वो घूमी है आ, कितना, ये नब्बे यानी टोटल मिला के एक सौ पैंतालीस घूमना है उसके लिए, कितना घूमना है टोटल मिला के एक सौ पैंतालीस, ठीक है ना। तो नब्बे घूमती तो ये बन ये घूम जाती है। अभी क्या है कितना और घूमना है उसे पचपन और घूमना है, ठीक है ना। तो नब्बे के बाद पहले हम पैंतालीस घुमा दो इसके लिए, नब्बे के बाद पैंतालीस घुमाओगे तो यहाँ आएगी, पैंतालीस घुमाओगे तो इस साइड आएगी, ठीक है ना। और यदि पंद्रह और घुमाओगे, सॉरी दस, क्योंकि पैंतालीस बन गया पचपन, तो थोड़ा सा और इधर हट जाएगी, यानी इस साइड चलने लगेगी अब वो। और कितनी चली है, दो चली है, ठीक है ना, कितनी चली है, दो। तो वो पूछ रहा है कि अब वह किस दिशा की ओर अभिमुख है, तो इस साइड जा रही है, तो यहाँ पे क्या है जहाँ पे ये पॉइंट लगा हुआ है उस साइड पे क्या करेंगे हम, प्लस का चिन्ह लगा देते हैं। तो हमने क्या कर दिया, प्लस का चिन्ह लगा दिया। अब देख लो ये कौन सी दिशा बन रही है, देखो ये क्या है दिशा, देखो ये तो क्या रहती है हमारी उत्तर दिशा रहती है, और ये क्या रहती है हमारी दक्षिण दिशा रहती है, और ये क्या रहती है हमारी पश्चिम, ठीक है ना। तो ये जो जा रही है वो किस दिशा में जा रही है, उत्तर पश्चिम दिशा में जा रही है। कौन सी दिशा में जा रही है, उत्तर पश्चिम दिशा के बीचों बीच में आई है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा बनने वाला है, राइट आंसर बनेगा, यानी उत्तर पश्चिम में तीसरा ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, <clears throat> एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन। देखो एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन में हमारे लिए दे रखा है कि किस अक्षर युग्म में प्रश्नवाचक चिन्ह के प्रतिस्थापन करने पर, सॉरी किस अक्षर युग्म से प्रश्नवाचक चिन्ह को प्रतिस्थापित करने पर किया गया दिया गया प्रतिरूप पूरा कीजिए। यहाँ पर बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, ठीक है ना, मेन चीज ये है इसका कहने का मतलब। तो देखो यहाँ पे देखो किस तरीके से बढ़ रहा है, ए आया पहले नंबर पे, बी आया, फिर सी आया और फिर क्या आया, डी आ गया। तो यहाँ पे क्या आएगा, पहले तो डी आएगा। अब देखो इधर दूसरे वाले में देखो यहाँ पे जेड है, जेड में से एक कम करोगे कितना आ जाएगा वाई, वाई में से एक कम करोगे कितना आ गया एक्स, और एक्स में से एक कम करोगे तो कितना आ जाएगा डब्लू। तो यहाँ पे क्या आएगा डब्लू। तो ये बनेगा हमारा डी और डब्लू, कितना आ जाएगा डी और डब्लू, यानी कि क्या है पहला ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है ना। देखो इसी तरीके से यदि आपको क्या है क्वेश्चन बढ़िया लग रहे हैं, ठीक है ना, तो यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है ना। और क्या है डेली आप देख रहे हैं तो क्या है वीडियो को लाइक जरूर करना, ठीक है ना। और जिस जिस क्वेश्चन का मैं क्या है होमवर्क में आंसर दे होमवर्क में आंसर करने के लिए देता हूँ उनका क्या है आंसर जरूर दिया करें, और फालतू के क्या है क्वेश्चनों का आंसर ना दिया करें, ठीक है ना।
और देखो मैं आज भी क्या है नाम इंक्लूड करने वाला हूँ किस किस बच्चे ने क्या है इसमें क्या है आंसर दिया था, ठीक है ना। तो बहुत अच्छे तरीके से क्या है आपको इसमें आंसर देने हैं, ठीक है ना। तो करते हैं सॉल्व। देखो अगला क्वेश्चन दे रखा है, और देखो हाँ ये बात ध्यान रखना, हमारी डेली शाम को क्या है जो सीरीज चल रही है, क्या कहते हैं, अगर आप नए हो, वैसे पुराने बच्चे हैं जो भी उन्हें सभी पता है, शाम को क्या है आठ बजे सीरीज चलती है, सभी बच्चे लाइव आते हैं, जिसमें क्या है सभी के कमेंट्स क्या है पढ़े जाते हैं, किस तरीके से कौन बच्चा आंसर दे रहा है, ठीक है ना। तो शाम को आठ बजे आना ना भूलें, ठीक है ना, बहुत क्या है बिल्कुल जरूर आएँ। और देखो हम साथ में क्या है सात तारीख को एक मैराथन लेकर आ रहे हैं, ठीक है ना। उसका टाइम क्या रहेगा वो हम बता देंगे, किस क्या टाइम रहने वाला है, वो क्या है दो से ढाई घंटे की क्या है क्लास रहने वाली है, ठीक है ना। और लाइव चलेगी वो क्लास, ठीक है ना, बहुत अच्छे तरीके से आपका रिवीजन हो जाएगा। हम सात तारीख क्या क्यों ला रहे हैं, क्योंकि क्या है आप दो या तीन दिन में क्या है उनका बार बार क्या है देख के उनका रिवीजन कर सकते हो, ठीक है ना। तो पूरा मॉडल सेट उसमें कराने वाले हैं हम, ठीक है। तो देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक सौ दस नंबर क्वेश्चन। एक सौ दस नंबर क्वेश्चन बोला है दिए गए समीकरण में स्टार प्रतिस्थापित करने के लिए गणितीय प्रतीकों के किस क्रम को चुना जाना चाहिए जिससे कि समीकरण संतुलित किया जा सके, ठीक है ना, ये बताना है। यानी कि यहाँ पे कौन कौन से चिन्ह लगाएं कि ये बारह बन जाए। ये वाले पहले वाले चिन्ह लगाएं तो बारह बन सकता है, ये दूसरे वाले चिन्हों को लगा के बारह बन सकता है। ये कौन देख कर बताना है हमारे कि कौन से चिन्ह लगा के इसमें बारह बन सकता है। तो देखो हम सबसे पहले पहले वाले चिन्ह लगा दे रहे हैं यहाँ पे, या, या क्या है हमारा ये गुणा का चिन्ह लगा दिया, पहले लिख लेते हैं एक सेकंड, अलग लिख लेते हैं इनके लिए। देखो सबसे पहले सात लिखा हुआ है, ठीक है ना, फिर ये स्टार दे रखा है तो इसकी जगह पहला वाला चिन्ह लगा दो यानी गुणा का, फिर दे रखा है सात दे रखा है, फिर भाग का चिन्ह लगाना है दूसरे स्टार की जगह, फिर दे रखा है मान एक, ठीक है ना, नहीं सॉरी दो, एक सेकेंड, दो दे रखा है, फिर स्टार दे रखा है, माइनस लगाना है, फिर क्या है एक, ये है। अब देखो सॉल्व करके बारह बन रहा है क्या इससे, तो देखो सात सत्ते उनचास, उनचास को दो से भाग करोगे तो पॉइंटों में आएगा, तो पॉइंट में तो बारह होता नहीं है, तो ये तो क्या बिल्कुल गलत आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। दूसरे वाले ऑप्शन लगाते हैं, सबसे पहले दे रखा है सात, फिर स्टार, स्टार की जगह क्या लगा दो, प्लस का चिन्ह लगा दो, ठीक है ना। <clears throat> फिर दे रखा है सात, फिर स्टार दे रखा है, स्टार की जगह दूसरा वाला चिन्ह लगा दो यानी माइनस का चिन्ह लगा दोगे, फिर क्या है दो लगा दो यहाँ पे, फिर स्टार दे रखा है, ठीक है ना, फिर इसकी जगह क्या लगा दो गुणा, और ये एक। करते हैं सॉल्व, सात और सात कितना हो जाएगा चौदह, माइनस दो एकम दो, अब चौदह में से दो माइनस करोगे कितना हो जाएगा बारह, तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो क्या हो ऑप्शन नंबर बी बन जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर इसका, क्योंकि क्या है इसी इन्हीं संक्रियाओं यानी इन्हीं चिन्हों द्वारा क्या है हमारा क्या है जो समीकरण थी वो क्या है संतुलित हो गई, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो देखो अगला क्वेश्चन दे रखा है हमारे लिए एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन, ठीक है। तो एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन में क्या बोल रहा है ये, ये कह रहा है कि यदि एक विशेष कूट भाषा में क्या है P A double R O T parrot को एक दो तीन तीन चार पाँच और क्या है एस ओ ए टी इसको क्या लिखा है, लिखा छः चार दो पाँच लिखा जाता है, तो उसी कूट भाषा में हमें बताना है कि क्या है R O A S T roast का क्या, मतलब इसको क्या लिखा जाएगा, ठीक है ना। तो देखते हैं, देखो किस तरीके से इन्होंने लिखा है, देखो इन्हीं अंकों का है, इन्हीं इन्हीं नंबरों का यूज करके क्या है हमें तीसरा वाला क्या है कंडीशन बनानी है। तो देखो क्या है, सबसे पहले क्या है आर है हमारा, ठीक है ना। तो आर का मतलब देख लेते हैं क्या है यहाँ पे, ठीक है ना। आर का मतलब देख लेते हैं क्या है यहाँ पे। देखो आर क्या है तीसरे नंबर पर है, तो यहाँ पे तीसरे नंबर पर तीन दे रखा है, तो इसका क्या आएगा हमारा तीन। फिर उसके बाद में क्या देखा है ओ है, तो ओ देखो हमारा क्या है यहाँ पे दूसरे नंबर पे है, तो दूसरे नंबर पे क्या दे रखा है चार, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा चार आ जाएगा। फिर क्या है ए, ए क्या है, ए देखोगे तो यहाँ से उठा लो चाहे ए, ये दूसरे नंबर पर, दूसरे नंबर पर क्या है हमारा दो, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दो। चाहे इधर से उठा ले तो भी कोई परेशानी नहीं थी, यहाँ पे भी दूसरे नंबर पे, यहाँ पे तो क्या है दो, ठीक है ना। फिर उसके बाद में क्या दे रखा है एस, एस क्या है हमारे पहले ही नंबर पर, और पहले नंबर पर क्या है हमारा छः, ठीक है ना, ये बना। फिर उसके बाद में क्या है टी, टी क्या है देखो पीछे से लास्ट नंबर, लास्ट नंबर पे यहाँ पे, यहाँ पे क्या आ जाएगा पाँच लास्ट में, ठीक है ना। तो हमारा जो ऑप्शन बनेगा वो क्या बनने वाला है हमारा तीन चार दो छः पाँच। तो देख लो कौन से में तीन चार दो छः पाँच, तीन चार दो छः पाँच, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ में क्या है ये बिल्कुल राइट आंसर हमारा हो जाएगा, ठीक है ना। इसी तरीके से आपके क्या क्वेश्चन बनने वाले हैं विद्याज्ञान में। तो आपको यदि वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कर दें, ठीक है ना, और साथ में क्या है साथियों को शेयर कर दें। यदि नहीं आप नए हैं, आप आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो क्या है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे क्या है आपको तुरंत तुरंत नोटिफिकेशन मिलता रहे। नोटिफिकेशन कब मिलेगा जब क्या है बेल आइकन को प्रेस कर लोगे, ठीक है ना। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो हम अब देखते हैं देखो 113 नंबर क्वेश्चन। देखो 113 नंबर क्वेश्चन में दे रखा है ये P U E Q V F R W G, यहाँ पे क्या आएगा टी वाई ई। देखो क्वेश्चन एक बार समझ लो क्या दे रखा है, नीचे दिए गए विकल्प में रिक्त स्थान भरिए और अनुक्रम का अनुरूप है, यानी हमें रिक्त स्थान की जगह बताना है कि कौन सा अंक आने वाला है, ठीक है ना। तो देखो सॉल्व करते हैं इसके लिए, देखो देखते हैं किस तरीके से करना है। ये बोला है पी यू ई, फिर क्या है क्यू वी एफ और आर डब्ल्यू जी, तो कैसे बढ़ते हुए क्रम चल रहा है इनका। देखो तो पी है फिर क्यू है, क्यू के बाद फिर आर है, फिर आर के बाद क्या आने वाला है एस, क्या आ जाएगा एस। ऐसे यहाँ देखो यू है फिर बी है, वी के बाद फिर डब्ल्यू है और डब्ल्यू के बाद क्या आएगा यहाँ पे एक्स, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा एक्स, ठीक है ना। फिर देखो ई के बाद एफ है, एफ के बाद जी है और जी के बाद क्या आने वाला है यहाँ पे एच, ठीक है ना। तो यहाँ पर आ जाएगा एच, तो ये बना एस एक्स एच, क्या बन गया हमारा एक्स एक्स एस एक्स एच, ठीक है ना। तो देख लेते हैं हमारा कौन सा ऑप्शन राइट बन रहा है, एस एक्स एच, यानी ए ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी एस एक्स एच क्या है बिल्कुल सही राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दे रखा है 114 नंबर क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द कंडक्ट यानी C O N D U C T अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता। इसमें बताना है कि इन अक्षरों से क्या है कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता। देखो ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं हम, यानी कि इसमें देखो क्या है डी यू सी टी, इसमें है डी यू सी टी, देखो डी यू सी टी है तो ये बनाया जा सकता है, ये नहीं होगा हमारा आंसर, ठीक है ना। अगला है ये हमारा C O U N D E T, C O U N D E T, तो सी भी है, सी ओ भी है, यू भी है, एन है, डी है, लेकिन ई नहीं है। क्या नहीं है, ई नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर बनने वाला है हमारा क्या है, यही क्या है राइट आंसर, यानी यही शब्द क्या है, यानी C option sorry B option क्या है, यानी दूसरा ऑप्शन नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि इसमें क्या है ई दे रखा है ऑप्शन में, जबकि क्या है हमारे क्वेश्चन में क्या है ई नहीं दे रखा है, ठीक है ना। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो क्या है, दूसरा ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगला देख लेते हैं। अब देखो हमारे लिए दे रखा है 115 नंबर क्वेश्चन। 115 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है ये, इसका कहने का मतलब है कि यदि अनाज का संबंध गोदाम से है तो जल का संबंध किससे है, यानी अनाज का संग्रह है, ठीक है ना, अनाज का जो संग्रह है वो किसमें किया जाता है, गोदाम में किया जाता है, तो जल के संग्रह कहाँ पे किया जाता है, ठीक है ना। तो देखो जब अनाज को गोदाम में संग्रह किया जा रहा है तो जल का संग्रह कहाँ पे किया जाएगा, नदी मुख में किया जाएगा, क्या नदी में किया जाएगा, कि नहर में किया जाएगा, कि बांध के द्वारा। तो देखो जो हमें गो सॉरी जल होता है, जल का जो संग्रह होता है वो कहाँ पे किया जाता है, बांध बनाकर किया जाता है, उसे क्या है बांध बनाकर बनाकर क्या है रोका जाता है, ठीक है ना। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो क्या है, फोर्थ ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये बोला है निम्नलिखित अंकीय श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आना चाहिए। हमें बताना है इसमें जो प्रश्नवाचक चिन्ह दे रखा है इसके स्थान पर क्या आएगा, ठीक है। तो देखो लेते हैं। देखो यहाँ पे दे रखा है चार के बाद बारह, फिर बारह के बाद छत्तीस, छत्तीस के बाद एक सौ आठ और एक सौ आठ के बाद एक सौ चौ तीन सौ चौबीस। तो बताना ये किस तरीके से ये सीरीज बढ़ रही है और सीरीज बढ़ते हुए क्या है देखते हुए देख चलना है और बताना है हमारे कि आगे इसके स्थान पर क्या आने वाला है, ठीक है ना। तो देख लेते हैं इसके लिए। <clears throat> देखो सबसे पहले चार में तीन से गुणा किए तो बारह बन गया, बारह में तीन से गुणा किए तो छत्तीस बन गया, और छत्तीस में क्या है फिर तीन से गुणा किए तो एक सौ आठ बन गया, और एक सौ आठ में तीन से गुणा किए तो तीन सौ चौबीस बन गया। अब तीन सौ चौबीस में हम तीन से गुणा कर देंगे तो अगला नंबर बन जाएगा, ठीक है ना। तो देखो तीन से गुणा करोगे तीन चौक बारह, तीन दूनी छः और एक सात और तीन तीन नौ, यानी कि नौ सौ बहत्तर क्या है हमारा बिल्कुल राइट आंसर, यानी फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर बनेगा हमारा, ठीक है ना। कौन सा ऑप्शन बनने वाला है, यानी कि फोर्थ ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट आंसर इसका बनने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं 117 नंबर क्वेश्चन, ठीक है ना। देखो कुछ बच्चे बोल रहे थे कथन निष्कर्ष वाले लेकर आओ, तो देखो ये कथन और तर्क वाले क्वेश्चन भी हमने इंक्लूड किए हैं इसमें, ठीक है ना। जैसे आपने कहा है उसी तरीके से, और हमने थोड़ा अपने आप से क्या है देख करके किस तरीके से आपके क्या विद्या ज्ञान पेपर बनते हैं उसी तरीके से हमने क्या है पूरा मॉडल सेट क्या है तैयार किया है, ठीक है ना, जिससे आपको क्या है कोई भी दिक्कत पेपर में नहीं आने वाली है, ठीक है। तो देखते हैं, देखो 117 नंबर क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित स्थापना ए और तर्क आर के लिए दिए गए विकल्पों में सही विकल्प का चयन करें।
पहला दे रखा है हमारे लिए स्थापना दे रखा है, भारत में लोग अपना प्रतिनिधित्व स्वयं करते हैं, ठीक है। फिर दे रखा है तर्क, भारत एक गणतंत्र राष्ट्र है। तो देखो हमारा पहला है, पहला ऑप्शन क्या कह, वो पहला ए वाला क्या कह रहा है कि स्थापना क्या कह रहा है, भारत में लोग अपना प्रतिनिधित्व स्वयं करते हैं, स्वयं क्या है चुनते हैं। तो बिल्कुल सही बात है, यानी कि जो प्रतिनिधित्व चुनते हैं वो स्वयं चुनते हैं, क्योंकि क्या वोटिंग करने जाते हो, ठीक है ना, तो अपने मन से ही तो जाते हो कि किसे वोट करना है, ठीक है ना। तो जिसे क्या है जिताना चाहते हो या क्या है तो उसी को ही तो वोट करते हो। तो क्या है वोटिंग करने का मतलब क्या है, आप स्वयं उसका क्या है प्रतिनिधित्व चुनते हो, ठीक है ना। दूसरा है भारत एक गणतंत्र राष्ट्र है, तो ये भी बिल्कुल सही है, भारत क्या है एक गणतंत्र राष्ट्र है, ठीक है ना। तो इसका जो ऑप्शन बनेगा क्या हो जाएगा, ए, तो हमारे हिसाब से क्या है ए और आर दोनों सही है, तो देख लेते हैं कौन से वाले में क्या है ए और आर दोनों सही हैं, ठीक है ना। तो ए सही है, आर गलत है, ये तो गलत हो जाएगा पहला ऑप्शन, ए गलत आर सही, ये भी गलत हो जाएगा, ए और आर दोनों सही, तो ये क्या है तीसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, 118 नंबर क्वेश्चन। देखो 118 नंबर क्वेश्चन क्या है, इस तरीके का क्वेश्चन आपके क्या है प्री परीक्षा में भी आया था, ठीक है ना, और क्या है हमने क्या है मॉडल सेट में भी क्या है इंक्लूड किया है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा आरेख मेज कुर्सी फर्नीचर के मध्य संबंध सर्वोत्तम निरूपित करता है, ठीक है ना। इसमें बताना है कि कौन सा संबंध क्या है सर्वोत्तम निरूपित करता है, ठीक है। तो देखो किस तरीके से देखते हैं, यहाँ पे सबसे पहले ये आरेख दे रखे, देखो मेज दे रखी है, कुर्सी दे रखी है। तो देखो मेज और कुर्सी दोनों ही क्या है फर्नीचर है, तो ये क्या है फर्नीचर, क्या है फर्नीचर के अंतर्गत आनी आने वाली है मेज और कुर्सी, लेकिन इनका संबंध थोड़ी होता है एक दूसरे से, तो मेज और कुर्सी। तो इस तरीके से डायग्राम, इस तरीके का डायग्राम कौन सा दे रखा है, डी ओ वाला क्या हमारा ये डायग्राम दे रखा है, तो डी वाला बिल्कुल क्या है आंसर सही हो जाएगा इसका, ठीक है ना। अगला देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा 119 नंबर क्वेश्चन, ठीक है ना। तो देखो 119 नंबर क्वेश्चन में क्या बोल रहा है ये, इसका कहने का मतलब है एक बस अड्डे से हर 30 मिनट पर एक बस दिल्ली के लिए जाती है, ठीक है ना। एक बस अड्डे से क्या है, प्रत्येक बस, एक बस अड्डे से हर 30 मिनट पर एक बस दिल्ली की ओर जाती है। स्टेशन मास्टर ने या एक यात्री से कहा कि 10 मिनट पहले एक बस निकली है, यानी कोई यात्री क्या है स्टेशन पर पहुंचा और उस स्टेशन पर पहुंचने के पश्चात उस यात्री ने पूछा कि बस कितनी देर में जाएगी, तो उसने क्या कहा कि क्या है बस अभी 10 मिनट पहले ही निकली है बस, ठीक है ना, बस अभी 10 मिनट पहले ही निकली है, ठीक है ना, और अगली अगली बस 9:35 बजे चलेगी। उसने ये भी बताया कि जो अगली बस जाएगी वो 9:35 बजे जाएगी, यानी नौ बजकर पैंतीस मिनट पर ए एम पर। तो स्टेशन मास्टर ने यात्री को ये सूचना किस समय दी, यानी कि ये पूछ रहा है इसमें क्वेश्चन में कि स्टेशन मास्टर ने यात्री को कितने बजे ये क्या है वार्तालाप दोनों में चल रहा था। तो देखो यहाँ पे कहने <clears throat> कहने का मतलब ये है कि हर तीस मिनट पर चल रही है, ठीक है। अब उसने क्या है, ये क्या है, अब बोला अगली बस नौ पैंतीस पे जाएगी। अगली बस कितने पे जाएगी, नौ पैंतीस पे। तो इसका मतलब क्या है, नौ पैंतीस का मतलब क्या है, इधर कर लेते हैं इसे। हाँ, इसका मतलब क्या है, नौ पैंतीस पे जाने का मतलब क्या है, ये पहली बस कितने पे गई होगी, तीस मिनट पहले, यानी कि नौ पाँच पे गई होगी। कितने पे गई होगी, नौ पाँच पे गई होगी, ठीक है ना। जब पहली बस नौ पाँच पे गई होगी तभी तो दूसरी बस नौ पैंतीस पे जाएगी, क्योंकि प्रत्येक बस तीस मिनट के अंतर से चल रही है, बिल्कुल ठीक। अब उसने कहा, क्या कहा, जब यात्री पहुंचा तो उसने क्या कहा स्टेशन मास्टर ने कि तुम्हारी बस दस मिनट पहले गई है। दस मिनट क्या है, पहले गई है। जब दस मिनट पहले गई है, ठीक है ना, दस मिनट पहले यानी कि क्या है, नौ पाँच पे जानी गई है। नौ पाँच का मतलब क्या है, दस मिनट लेट, तो क्या हो जाएगा, दस नौ पंद्रह पर, कितनी, नौ पंद्रह पर ये क्या है वार्तालाप चल रही थी। नौ पंद्रह पर वो पहुंचा, ठीक है, नौ पंद्रह पर पहुंचा, चली कितनी गई थी, नौ पाँच पर चली गई थी। तो जब नौ पंद्रह पर वो वहाँ पे पहुंचा स्टेशन मास्टर के पास में, तो क्या है उसने क्या कह दिया कि आपकी जो बस है वो क्या है दस मिनट पहले गई है, यानी नौ पंद्रह पर पहुंचा, दस मिनट पहले का मतलब क्या है नौ पाँच पर गई है। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो क्या हो जाएगा, नौ पंद्रह ए एम। तो ऑप्शन नंबर कौन सा बनने वाला है हमारा, तीसरा ऑप्शन क्या है बनने वाला है। देखो यही इसी तरीके से मैं आपको क्या है क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से क्या है समझाने वाला हूँ, आगे भी क्वेश्चन इस तरीके से समझाने वाला, लेकिन क्या है आपको क्या करना है, इसको यदि क्या है आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर लें, ठीक है ना। अभी क्या है सब्सक्राइब चैनल नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब करना। हमारी क्या है शाम के लिए जो वीडियो आती है आठ बजे, उसमें लाइव आना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है ना, जिसमें क्या है बहुत अच्छे से तैयारी कराई जा रही है। उनमें क्या है अदर जो भी सब्जेक्ट बचे हुए हैं हमारे, उन सभी सब्जेक्टों को इंक्लूड किया जाता है। साथ में क्या है आपको निबंध भी बताया जाता है कि किस तरीके से निबंध लिखना है, ठीक है ना। तो सभी चीज़ें आपको क्या है उसमें बताया जा रहा है, तो बिल्कुल भी आना ना भूलें आठ बजे, ठीक है ना, बिल्कुल शाम के लिए आठ बजे। और हमारी मैराथन क्लास है, वो मैराथन क्लास आएगी कितने बजे आएगी हमारी, वो सॉरी बजे कह रहा हूँ अभी, अभी बजे का मतलब टाइम का अभी नहीं पता, ठीक है ना, टाइम का बता दिया जाएगा। लेकिन क्या है जो हमारी मैराथन क्लास आने वाली है वो आपको सात तारीख को क्या है मिलने वाली है, ठीक है ना। कौन सी तारीख को, सात तारीख को मिलने वाली है, जिससे क्या है आपको क्या है बहुत बेहतर तरीके से, तो उस दिन तो बिल्कुल आना ही ना भूलें, ठीक है ना, उस दिन तो बिल्कुल आना ही ना भूलें, ठीक है ना। आप कहीं भी किसी भी तरीके से कहीं पे भी हो, ठीक है ना, अपना फ़ोन क्या है चला के रखें, जिससे क्या है आपकी तैयारी में क्या है और चार चांद लग सकें, ठीक है ना। तो बहुत बेहतर तरीके का से तैयारी करने के लिए इसमें क्या है आप लगातार जुड़े रहें, जिससे क्या है आपको कोई भी परेशानी। अब देखो एक सौ बीसवां नंबर क्वेश्चन दे रखा है हमारे, एक आवासीय परिसर में, ये दे रखा है हमारे क्वेश्चन, एक आवासीय परिसर में चार भवन हैं ए बी सी डी, प्रत्येक की ऊंचाई अलग अलग है। डी की ऊंचाई केवल बी से कम है, ए की ऊंचाई ए की ऊंचाई डी और सी से कम है, ठीक है ना। आगे बोल रहा है ये इनमें से किसकी ऊंचाई सबसे कम है, ठीक है ना। क्वेश्चन एक बार और देख लो, ये बोला एक आवासीय परिसर में चार भवन हैं, ए बी सी डी प्रत्येक की ऊंचाई अलग अलग है, डी की ऊंचाई बी से कम है, ठीक है ना, और ए की ऊंचाई डी से कम है, इनमें से किसकी ऊंचाई सबसे बताना है हमारे लिए कम है, ठीक है। तो देखो इसका आंसर क्या है, आपको डेली की तरह क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है, ठीक है ना। और यदि आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो क्या है उसके लिए लाइक और शेयर जरूर कर दें, और आप नए हैं तो क्या है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है ना। तो देखो अब हम क्या है डेली की तरह आपके क्या है नाम इंक्लूड करने वाले हैं, किस किस बच्चे ने क्या है सही आंसर दिया था, किस किस बच्चे ने क्या है किस तरीके से क्या है आंसर दिया था, ठीक है ना। तो देख लेते हैं सभी के नाम, किस किस बच्चे ने कैसे आंसर दिया था, ठीक है ना। तो चलते हैं। तो देखो सबसे पहले क्या है आज आंसर देने वाले बच्चे हैं वो है क्या है तान्या यादव, ठीक है ना। मैं एक तरफ से क्या है नाम बताते हुए चलूंगा किस किस बच्चे ने क्या है सही से आंसर दिया था, ठीक है ना। तो सबसे पहले है तान्या यादव, उसके बाद में है ललित कुमार, thank you, आपको भी thank you Lalit Kumar. मैं एक बार एक, एक बार में क्या है डबल डबल नाम आएगा तो मैं ऐसे नहीं पढ़ूंगा, केवल एक ही बार नाम क्या है पढ़ने वाला हूँ, ठीक है ना। फिर क्या है सागर उपाध्याय, इन्होंने भी बहुत अच्छे से दिया है। फिर सागर उपाध्याय है, उसके बाद में क्या है ये मैं बोल रहा हूँ डबल डबल नहीं पढ़ूंगा। फिर क्या है वैभव शुक्ला, वेरी नाइस, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है ना। फिर क्या है कौशल्या वर्मा, इन्होंने भी बिल्कुल सही आंसर दिया है। Lalit Kumar, you are very good teacher, तो आप पढ़ रहे हो उसी के लिए क्या है आपको समझ में आ रहा है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है ना। अगला है ललित कुमार, और फिर हैं Vaishnavi Pandey, thank you sir, आप हम सबको क्या है इतने अच्छे से तैयारी करा रहे हैं, तो आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, आप भी क्या है इतने अच्छे से पढ़ रही हैं, ठीक है ना। अगला देखो आगे हैं अवनी सिंह, ठीक है ना, गुड सर, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है ना। अगला है ललित कुमार, और फिर हैं Leeladhar Kaushik, very nice sir, तो आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है ना। तो देखो अगला और क्या है, अगले कंटेंट्स क्या है हमारे, जो अगले उन आंसर देने वाले हैं वो कौन कौन बच्चे हैं हम अभी देख लेते हैं। एक सेकेंड एक सेकेंड अभी एक बार में, हाँ तो देखो <clears throat> ये हमारे मनोज कुमार, ठीक है ना, अयाज खान, ललित कुमार, मनोज कुमार, मनोज कुमार ने क्या है सभी आंसर। फिर क्या है Anoop Kumar Mishra, very nice sir, thank you. फिर है अभय कुमार सर, मेन एग्जाम में ग्रामर भी आएगा, तो हाँ बिल्कुल सही बात सही है, इसमें क्या है आपको ग्रामर मिलने वाला है, इंग्लिश ग्रामर, ठीक है ना, और हिंदी में भी क्या है ग्रामर के क्वेश्चन मिलने वाले हैं, ठीक है ना, और साथ में क्या है गद्यांश भी आएगा, ठीक है ना। कौशल्या वर्मा ने भी क्या है आंसर दिया है। और खुशी चौहान के बोल रहे हैं सर वेरी नाइस वीडियो, जो वीडियो आप क्या है पसंद कर रहे हो उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है ना। मनोज कुमार सर कल इंग्लिश एंड एस से लाओ, ठीक है ना, अच्छा इंग्लिश और एस से शाम को चलता है बच्चे। मनोज कुमार, मनोज कुमार, ठीक है ना। फिर है Lalit Kumar, very nice, thank you, ठीक है ना। Ayaz Khan, thank you sir, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है ना। ये बोल रहे हैं क्या है Shivkant Verma, very nice video. Manoj Kumar very nice. Navodaya class from Anurag Kashyap, nice.
तो ये क्या है आज के कंटेंट थे हमारे आंसर देने वाले, ठीक है ना। इन, इन्होंने क्या है सभी का आंसर बहुत अच्छे तरीके से दिया था, ठीक है ना। कुछ और बच्चे हैं शायद, ये भी देख लेते हैं, ठीक है ना। निहाल हैं, ललित कुमार हैं, ठीक है ना, ये हमारे पवन यादव हैं, ठीक है ना। देखो यहाँ पे क्या है, ये बोल रहे हैं कि किसी ने सेकंड पेपर के लिए क्या है पांच प्रैक्टिस सेट लिए क्या। देखो हमें क्या है वैसे जो ये चल रहा है हमारा एक कोर्स चल रहा है जिसमें क्या है आपको पांच प्रैक्टिस सेट दिए जा रहे हैं, ठीक है ना। कितने प्रैक्टिस सेट सेट दिए जा रहे हैं, पांच प्रैक्टिस सेट दिए जा रहे हैं, जिसमें क्या है पूरा जैसे पेपर आएगा उसी तरीके से दिए जा रहे हैं। तो आप क्या है इसके लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हो हमारे लिए। ये नंबर है हमारा व्हाट्सअप नंबर है eight double zero double six seven six five zero nine, ठीक है ना। ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप क्या है कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ये केवल व्हाट्सअप नंबर है, केवल क्या है आप इस पर क्या है एसएमएस ही कर सकते हो, ठीक है ना, मैसेज कर सकते हो व्हाट्सअप पर। और क्या है कॉल नहीं करना है, पहली बात तो कॉल लगेगी नहीं, अगर लग भी जाए लेकिन क्या है करनी नहीं है इस पर, ठीक है ना। केवल क्या है व्हाट्सअप करना है, ठीक है ना। आपको आगे क्या है आप पाँच ये क्या है जो हमारे कोर्स चल रहा है, ठीक है ना, जिसमें क्या है पांच यदि मॉडल पेपर आप चाहते हो वो बिल्कुल पेपर के हूबहू, ठीक है ना, तो आप क्या है इस व्हाट्सअप नंबर पर क्या है मैसेज कर सकते हो, ठीक है ना। आपको पूरी जानकारी दी जाएगी किस तरीके से आपको क्या है लेनी है ये, ठीक है। अगला देखते हैं हम अयाज खान। हाँ देखो ये बोल रहा है कि सर मेरे स्कूल में क्या है पढ़ाया, हाँ ये थोड़ा मिस्टेक हुआ है तो मैं क्या है कल बता दिया था वो, ये इसका आंसर धातु ही होगा, ठीक है ना, बिल्कुल ठीक। फिर क्या है निहाल दे रखे हैं, खुशी चौहान दे रखे हैं, ठीक है ना, अयाज खान, खुशी चौहान। फिर है ए बी मैथ हैकर करके दे रखे हैं ये विपिन इलेक्ट्रिकल। फिर है Nihal, Khushi Chauhan, Pawan Yadav, dark, A B math, Pooja Chaurasia, Manoj Kumar, A B math, Devaki Nandan, Manoj Kumar, Ayaz Khan, Ramveer Singh, Manoj Kumar, Kaushalya Verma, Anurag Verma, Manoj, Ayaz Khan, Lalit. तो ये जो हमारे थे आज के जो स्टूडेंट थे, Anoop Kumar Mishra, very nice, thank you, और अभय मिश्रा। तो ये जो हमारे जो स्टूडेंट थे इन्होंने क्या है बहुत अच्छे तरीके से क्या है आंसर दिया था, इनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिल से, ठीक है ना। और आप क्या है इसी तरीके से आंसर देते रहें और कुछ क्वेश्चन के आंसर दे के अपनी तैयारी क्या है और भी बेहतर करें, जिससे क्या है आपका सिलेक्शन विद्या ज्ञान में हो जाए, ठीक है ना। ये कह रहे हैं आप क्या बनना चाहते हैं, इस पर क्या है ऐसे लेकर आओ, तो देखते हैं इस पर लेकर आएंगे, ठीक है ना। Thank you. शाम को आना बिल्कुल भी ना बोलना, शाम को आठ बजे प्रत्येक बच्चा क्या है आप शाम को क्या है आठ बजे आना है, ठीक है ना। जैसे क्या है डेली आते हो, अगर नए बच्चे हो तो क्या है आपको बता देता हूँ शाम को डेली आना है, ठीक है ना। और मैंने बता दिया व्हाट्सअप नंबर बता दिया eight double zero double six seven six five zero nine, इन पर क्या है व्हाट्सअप नंबर पर क्या है मैसेज करके आप क्या है इन सेट को क्या है मॉडल सेट को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है ना। तो thank you, धन्यवाद, बाय बाय।